Welcome to Intelligentsia Institute. Intelligentsia Institute के चैनल को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। aro_aro के लिए हिंदी चल रहा है, हिंदी में हम तद्भव तत्सम जो है कवर कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है, ठीक है, निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है, तो इसमें तद्भव क्या होगा? तो पूंजी जो है ये तद्भव है, बाकी नयन, शकुन और मूर्ख ये सब जो हैं तत्सम है, ठीक है। आगे देखते हैं, बेंत, बेंत का तत्सम रूप है, तो बेंत का जो तत्सम होता है ये होता है बेत्र। क्या होता है? बेत्र होता है, ठीक है, याद रखना अच्छे से। आगे देखते हैं, चना, चना का तत्सम रूप है, तो चना का तत्सम जो होता है ये होता है चड़क। क्या होता है? चड़क होता है, ठीक। आगे देखते हैं, ऊन, ऊन का तत्सम रूप है, तो ऊन का तत्सम जो होता है ये होता है ऊर्ण। क्या होता है? ऊर्ण होता है, ठीक है। और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें। थाली, थाली का तत्सम रूप है, तो थाली का तत्सम होता है अस्थाली। क्या होता है? अस्थाली होता है, ठीक। आगे देखते हैं, जामुन, जामुन का तत्सम रूप है, तो जामुन का तत्सम होता है जाम्बूण। क्या होता है? जाम्बूण होता है, ठीक। एक तत्सम शब्द है, एक तत्सम शब्द है, तो डाकिनी, डाकिनी जो है ये तत्सम है, बाकी अनहित, बिनती और अटारी ये सब क्या है? तद्भव है, ठीक है। एक तद्भव शब्द है, इसमें यह पूछा गया है कि एक तद्भव, इसमें निम्नलिखित में से तद्भव क्या है? तो जो पंजीरी होगा, पंजीरी जो है ये तद्भव है, बाकी पंचाली, पंडित और पंजर ये सब तत्सम है। एक तद्भव शब्द है, एक तद्भव शब्द है, तो अटल, अटल जो है तद्भव है, बाकी आतुर, आजिर और अतिथि ये सब तत्सम शब्द हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? अब यहां ये पूछा गया है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें तद्भव नहीं है ये पहचानना है, मतलब तत्सम बताना है। तो शायन, शायन जो है ये तत्सम है, बाकी द्वार, ठीक है, गिरस्ती और पांव ये सब जो हैं तद्भव हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, और चैनल को आप लोग ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ठीक है। आगे देखते हैं, एकल, एकल शब्द का तद्भव शब्द है, सॉरी एकल शब्द का, एकल शब्द का तद्भव शब्द है, मतलब एकल का तद्भव पूछा गया है तो अकेला होगा, ठीक है। और एकल क्या है? एक तत्सम शब्द है। करपट, करपट शब्द का तद्भव शब्द, ठीक है, करपट जो है तो करपट, करपट का जो है हमें तद्भव बताना है, तो इसका तद्भव क्या होता है? कपड़ा होता है, ठीक। केवर्त, केवर्त शब्द का, केवर्त शब्द का तद्भव रूप है, तो केवर्त का तद्भव रूप क्या होगा? केवट होगा। क्या होगा? केवट होगा। गृद्ध, गृद्ध, गृद्ध शब्द का तद्भव रूप है, तो इसका तद्भव होगा गीध। मक्खी, मक्खी का तत्सम रूप है, तो मक्खी का तत्सम होता है माछिणा, सॉरी सॉरी मक्खी का जो है तत्सम होता है मच्छिका। क्या होता है? माछिका होता है। हल्दी शब्द का तत्सम रूप है, तो हल्दी का तत्सम होता है हरिद्रा।
हुल्लास, हुल्लास शब्द का तत्सम रूप है तो हुल्लास का तत्सम होता है उल्लास। नारियल शब्द का तत्सम रूप है तो नारियल का तत्सम होता है नारिकेल। क्या होता है? नारिकेल होता है। सींग शब्द का तत्सम रूप है तो सींग का तत्सम तत्सम होता है श्रृंग। क्या होता है? श्रृंग होता है। कौन सा तत्सम शब्द नहीं है पूछा गया है, मतलब तद्भव पूछा गया है। तो जो रात है ये क्या है? तद्भव है, यही सही होगा। बाकी दिनेश, मनोज और इंदु ये सब क्या है? तत्सम शब्द हैं। आगे देखते हैं तिक्त। तिक्त शब्द का, तिक्त शब्द का तद्भव है तो तद्भव क्या होगा? तो तीता होगा। ससुर का तत्सम शब्द है तो ससुर का तत्सम स्वासुर होता है। तद्भव शब्द निर्दिष्ट कीजिए, मतलब तद्भव बताना है इसमें, तो आधा जो है ये तद्भव है, बाकी विद्या, कूप और व्योम ये सब क्या है? तत्सम शब्द हैं। तत्सम शब्द है तो तत्सम क्या होगा इसमें ये पूछा गया है। तो इसमें देखिए दो ऑप्शन है, एक कठिन ये भी तत्सम है और कलिष्ठ ये भी तत्सम है, बाकी कठोर और मजबूत तद्भव शब्द हैं। ढीठ, ढीठ शब्द का तत्सम है तो ढीठ का तत्सम होता है दुष्ट, ठीक है, क्या होता है? दुष्ट। तत्सम शब्द का चयन कीजिए, इसमें तत्सम बताना है। तो व्याघ्र, व्याघ्र जो है एक तत्सम शब्द है, बाकी शेर, बब्बर शेर और बाघ क्या है? तद्भव है। माँ शब्द का तत्सम है, माँ जो है तो माँ का तत्सम क्या होगा? तो माँ का तत्सम होता है मात्र। क्या होता है? मातृ होता है, ठीक है। और माता, मातृका और अम्मा ये सब क्या है? तद्भव है, ठीक है। तद्भव शब्द है, अब तद्भव शब्द बताना है तो इसमें दो ऑप्शन होंगे, मनई ये भी तद्भव, ये क्या है? तद्भव है, और मनुष्य ये भी क्या है? तद्भव है। बाकी मानव और मानो, मानव और मानो ये क्या है? दोनों तत्सम शब्द हैं। चूरन शब्द का तत्सम शब्द है तो चूरन का तत्सम क्या होगा? तो चूरन का तत्सम होता है चूर्ण। क्या होता है? चूर्ण होता है। दिए गए तत्सम तद्भव शब्द युग्म में से कौन सा युग्म त्रुटिपूर्ण है? मतलब ये बात पूछा गया है कि तत्सव, तत्सम और तद्भव दिए गए हैं, इसमें त्रुटि क्या है, मतलब सही जोड़ा नहीं है, ये पूछा गया है। तो कपाट, कपाट का कपड़ा यही गलत है, क्योंकि कपड़ा जो करपट होता है, करपट, करपट का क्या होता है? कपड़ा होता है, ठीक है। तो ये क्या है? गलत है युग्म। बाकी वचन का वैन होता है, पुराण का पुराना होगा, गंभीर का गहरा होगा, ठीक है। देवर का तत्सम रूप है तो देवर का तत्सम द्विवर होता है। क्या होता है? द्विवर होता है। इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है, ये पूछा गया है, मतलब तद्भव क्या है? तत्सम नहीं है, तद्भव है, ठीक है। तो मोती जो है यही तत्सम नहीं है, बाकी घोटक, घट और अग्नि ये जो है तत्सम शब्द हैं। पलंग, पलंग शब्द का तत्सम रूप है तो पलंग का तत्सम होता है पर्यंक। क्या होता है? पर्यंक। इनमें से एक शब्द तद्भव है, मतलब तद्भव है तो कपास जो है यही तद्भव है, बाकी अंधकार, दिन और स्कंद ये सब क्या है? तत्सम है। अखरोट, अखरोट शब्द का तत्सम रूप है तो अखरोट का तत्सम होता है आछोट।
अकारी शब्द का तद्भव रूप है तो अकारी का तद्भव होता है अकाज। टकसाल का तत्सम रूप है तो टकसाल का तत्सम होता है टंकसाल। इनमें से तत्सम शब्द है तो इनमें से तत्सम क्या है? तो पद जो है ये तत्सम है, बाकी बारह सच और भैंस ये क्या है? तद्भव है। गोबर का तत्सम रूप है तो गोबर का तत्सम होता है गौमय। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है तो तत्सम इसमें क्या है? तो तीर्थ जो है ये तत्सम है, बाकी जो है नरक, नरम और गरम ये क्या है? तद्भव है। अंगीठी शब्द का तत्सम है, अंगीठी, अंगीठी का तत्सम शब्द है तो अंगीठी का तत्सम क्या होगा? तो अग्निष्ठिका होगा। क्या होगा? अग्निष्ठिका होगा। और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर करिए। निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? तद्भव पूछा गया इसमें, तो सूरज जो है ये तद्भव है, बाकी दिवाकर, दिनकर और प्रभाकर ये सब तत्सम शब्द हैं। निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन शब्द तत्सम नहीं है? तत्सम नहीं है मतलब तद्भव है, ठीक है। तो आंख जो है ये तद्भव है, बाकी नेत्र, नयन और दृग ये सब क्या है? तस्, इसमें ये सब तत्सम है, लेकिन आंख जो है ये तद्भव है, ठीक है। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है, मतलब तत्सम है तो मुख जो है ये तत्सम है, बाकी कान, जीभ और दांत ये सब तद्भव है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है तद्भव है? तो तद्भव पूछा गया तो भंवरा जो है तद्भव है, बाकी मधुकर, माधुप और भ्रमर ये सब क्या है? ये सब जो है तत्सम है, ठीक है। श्रृंगार, श्रृंगार शब्द का तत्सम है, श्रृंगार शब्द का तत्सम है तो श्रृंगार का तत्सम श्रृंगार होगा, ठीक है। हल्दी शब्द का तत्सम है तो हल्दी का तत्सम क्या होगा? तो हरिद्रा होगा। गेहूं शब्द का तत्सम है तो गेहूं का तत्सम गौधूम होता है। खंडहर का तत्सम शब्द है तो खंडहर का तत्सम खंड गृह होता है, ठीक है, खंडगृह होता है। तत्सम और उसके तद्भव रूप की दृष्टि से नीचे लिखे विकल्पों में से कौन सा विकल्प गलत है, यह पूछा गया है, ठीक है। तो आद्रक, आद्रक का गीला यही गलत है, बाकी आदित्वार का इतवार होता है, उद्गलन का उगलना होता है, उद्घाटन का उघाड़ना होता है, ठीक है। हम्म, आंवा, आंवा का तत्सम रूप होगा तो आंवा का तत्सम अपाक होगा। क्या होगा? अपाक होगा। इनमें से तत्सम तद्भव का एक शब्द युग्म अशुद्ध है, अशुद्ध है वह कौन सा है ये बताना है हमको। तो ईख का इक्खू होता है, यही गलत है, बाकी गौमय का गोबर होता है, उदर्तन का उबटन होगा, इच्छिका का छाछ होगा। निम्नलिखित में से तत्सम तद्भव का गलत युग्म है, ठीक है, गलत बताना है इसमें। तो देखिए जो प्रतिवेशी का मवेशी यही गलत है, बाकी जातिगृह का नहर होगा, सॉरी ये ज्ञाति, ज्ञातिगृह का नहर होगा, ठीक, आगे देखते हैं। निम्नलिखित में से तद्भव शब्द है। अब तद्भव शब्द है ये पूछा गया इसमें, तो भंडारा जो है, सॉरी भंडार जो है ये तद्भव है, बाकी कटुक, कुकुर और मयंद ये सब क्या है, तत्सम है। ठीक है, इनमें से इनमें से तत्सम इनमें से तत्सम तद्भव का शुद्ध युग्म, अब यहाँ पे शुद्ध पूछा गया है तो अरघट का राहट होगा, यही सही है, बाकी सब गलत हैं। भक्त का तत्सम, भक्त का तद्भव क्या होगा, भक्त का तद्भव पूछा गया है तो भक्त का तद्भव होता है भगत। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव है, तो पसीना जो है तद्भव है और पसीना का तत्सम जो होता है ये प्राशवीन होता है। ठीक है, आगे देखते हैं। इनमें से तत्सम तद्भव का एक युग्म जो है अशुद्ध है और वह कौन सा है, तो श्रेष्ठ का सेठ, यही जो है अशुद्ध है, बाकी जो है उपाध्याय का ओझा ये सही है। अग्निष्ठ का अग्निष्ठ अग्निष्ठ का अंगीठा होता है, आद्रक का अदरक होता है। ठीक है, तो ये सही है। ठीक, बांका, बांका का तत्सम शब्द है तो बांका का तत्सम होता है वक्र। क्या होता है, वक्र होता है। ठीक है, तो हम 90 क्वेश्चन लगभग में कवर कर चुके हैं, जो बचे हुए हैं नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। और आप लोग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you for watching this lecture.